नमस्कार आप देख रहे हैं दिव्वे हमाचल वेप टीवी मैं कवीता सिंग और मैं राहूल सुंदन आए नजर डालते हैं आज के मुखे समाचारों पर देव भूमी में गणेश महोत्सव का समापन अगले बरस आने का बादा लेकर भक्तों ने बप्पा को दी बिदाई हमाचल में आल्लाइन मिलेगा जमीन का रिकॉर्ड मुखे मंत्री जाराम ठाकुर ने किया पाइलेट प्रोजेक्ट का शुभारम अनामी का पाल हमाचल प्रदेश विश्व विद्याले की S.C.A. अध्यक्ष मेरिट के आधार पर मारी बाजी युवति की असमत लूट विदेश भागा आरोपी गिरफतार दो साल बाद घर लोटते ही उठा ले गई पुलिस बहस से गुसाए सिर्फिरे ने दागी तीन गोलियां कांगडा के डमटाल में युवक ने भाग कर बचाई जान नशा मिलने पर अब दर्ज होगा गैर इरादतन हत्या का केस प्रदेश भर में 300 CCTV कैमरे लगाएगी पुलिस और T20 के लिए कल धरमशला पहुँचेगी टीम इंडिया शनिवार को नेट पर करेगी अभ्यास अरग समाचार विस्तार से देव भूमी हिमाचल में गुरवार को गणेश महोत्सव का विदिवत रूप से समापन हो गया इस अबसर पर नाचते गाते और मस्ती में जूमते बपा के भक्तों ने लाल बाग के राजा को विराई दी विसरजन से पहले निकली भगवान गजानन की शाही सवारी ने खुशी और उल्लास से महोल को चार चांद लगा दिये भीज विसर ले कैंप tratar मात मत की शुरत पीच में ।र मेंभी तक का दो का च Пट्क सवारी ले याल मत की शिए्टश पनार पादे लोगों के दुख कस्ट और कलेश हरने के बाद रहमत का खजाना लुटाने वाले लबमोदर महराज की शान में जगा जगा भव्य शोभा यात्राएं निकाली गई इस दोरान भक्तों ने जमकर गुलाल उड़ाया गणपती बपा मोर्या के नारों के साथ निकली भव्य जहांकियों के आगे नाचते भक्तों पर फूलों की बारिश ने जमकर समा बांधा इससे पहले सुभा बिदिवत रूप से एकदं तमहराज की पूजा अर्चना की गई इसके बाद भोग लगाकर भक्तों ने गणपती जी से अगले साल फिर से आने का बादा लेकर उन्हें भाव पूरण विदाई दी हिमाचल में अब जमीन का रिकॉर्ड आनलाइन मिल जाएगा इसके लिए अगर प्रदेश सरकार का ट्राइल सफल रहा तो आने वाले दिनों में लोगों को पठवारियों के पास चक्र काटने से चुटकारा मिल जाएगा गुरुवार कुर राजधानी शिम्ला में मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने डिजिटल इंडिया लैंड रिकॉर्ड आधुनी की करन कारेक्रम के तहट राष्ट्य समाने दस्तावेश पंजी करन प्रणाली का शुभारम किया शिम्ला शहर और कुमार सैन तहसील में शुरू किये गए इस पाइलेट प्रोजेक्ट के रिजल्ट अगर सही रहे तो ये प्रणाली पूरे प्रदेश में लागू हो जाएगी मुखे मंदरी जैराम ठाकुर ने कहा कि इस प्रक्रिया में जल्दी पंजी करन के साथ आनलाइन मुल्यांकन और भुक्तान की सुविधा भी शुरू होगी लोगों को आनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टांप ड्यूटी और इमेल अलर्ट की सुविधा मिलेगी इतना ही नहीं इससे राजस रिकॉर्ड के साथ किसी भी प्रकार की छेड़चा नहीं हो सकती है जैराम ठाकुर ने कहा कि ये प्रणाली लागू करने वाला हिमाचल देश का सात्वा राजिय होगा हिमाचल प्रदेश विश्विध्याले शात्रसंग चुनावों में इस वार छात्राओं ने बाजी मार ली है मेरिट के अधार पर अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और संयुक्त सचिव का पद जटक कर शात्राओं ने जीत का परचम लहराया है MBA की छात्रा अनामिका पाल को प्रदेश विश्विध्याले शात्रसंग का अध्यक्ष चुना गया है वहीं प्रवलीन कोर को उपाध्यक्ष दीपक भाटिया को सचिव और रिवा को संयुक्त सचिव का जिम्मा सोंपा गया है इसके अलावा 78 विभाग ये प्रतिनिधियों की नुक्ती भी कर दी गई है विश्विध्याले के DSW प्रफेसर कमल जीत सिंग ने इस संधर्व में अधिसूचना भी जारी कर दी है उन्होंने कहा कि S.E.A. के सभी प्रतिनिधियों को जल्द ही शपत दिलाई जाएगी बता दें कि इस वार भी संगठनों की छातर संग चुनावों की बहाली की मांग को दरकिनार करते हुए प्रशासन ने मेरिट के अधार पर ही S.E.A. का गठन किया है दुशकर्म के आरोपी को विदेश से लोटे ही पुलिस ने दबोच लिया मामला मंडी जिला के जचियोट का है आरोप है कि यहां दिसंबर 2017 में आरोपी युवकनी युवति की असमत तारतार कर दी और इससे पहले की पुलिस से इस तक पहुँच पाती आरोपी साओधी अरब चला गया इसी बीच पुलिस ने धारा 376 और 506 के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को भारत लाने की काफी प्रयास किये लेकिन काम्याबी नहीं मिल पाई अब वीजा खत्म होने के बाद जैसे ही आरोपी घर पहुँचा तो महिला थाना की टीम ने उसे तुरंट गिरफतार कर सलाखों के पीछे धकेल दिया S.P. मंडी गुर्देव शर्मा ने बताया कि आरोपी को दो दिन के पुलिस रिमान पर ले लिया गया है कांगडा के डमटाल में मामुली कहा सुनी के बाद तम तमाई सिर्फिरे ने युबग पर एक के बाद एक तीन गोलिया दाग दी सुरजपूर जिगला में हुई इस बारदात से लोग सहमे हुए हैं गनीमत यह रही कि नशे में धुत आरोपी की एक भी गोली निशाने पर नहीं लगी थाना प्रभारी हरिश गुलेरिया ने खबर की पुष्टी की है बताया जा रहा है कि बुधवार रात बरुन कुमार की शराब के नशे में चूर आजीत कुमार के साथ किसी बात पर तू-तू-मै-मै हो गई इस से गुसाया अरोपी पीछा करता हुआ जबरन बरुन के घर में घुसाया और रिवालवर निकाल कर तीन फायर कर दिये आरोपी से बचने के लिए युवक घर में चिप गया और बाद में मोका मिलते ही भाग कर डमटाल थाने में रिपोर्ट दर्ज करवा दी पुलीस मामले की जाँच में जुट गई है हमीरपूर के बोहनी में करंट लगने से जूनियर टीमेट की मौत हो गई पेड की टहनियों के बीच से गुजर रही सर्विस वायर के मरमत के वक्त टीमेट सुनेल कुमार का हाथ नंगीतार से चुग गया और उसे करंट लग गया जोर के जटके से जूनियर टीमेट मौके पर ही बेहोश हो गया इसी बीच उसके साथ ही उसे मेडिकल कॉलेज हमीरपूर ले गया जहां उसकी मौत हो गई पुलिस ने पोस्माटम के बाद लाश परीजनों को सौम दी है वही पीडित परिवार को बिचली बोर्ड की तरफ से 35,000 की फौरी रहात दे दी गई है एसे चो हमीरपूर संजीब गौतम ने खबर की पुष्टी की है देव भूमी हिमाचल में नशा परोसने वालों की अब खेर नहीं है नशा रखने वाले के खिलाफ अब सीधा गैर इरादतन हत्या का मामला दर्च किया जाएगा यह बात डीजीपी सीताराम मरडी ने गुरुवार को धरमशाला में उतरी रेंच के अधिकारियों और सेचो के साथ बैठा कर हालात का जायजा लेने के दौरान कही उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में प्रदेश भर के महत्वपूर्न अस्थानों पर 300 CCTV कैमरे लगा कर हर हरकत पर कड़ी नजर रखी जाएगी डीजी पी ने कहा कि पुलिस भरती परिक्षा में शूटर बिठाने वाले फर्जी बाड़े में मुख्या आरोपी के रिष्टदारों पर पुलिस ने शिकंजा कस दिया है अब जल्द ही शातिर सीक्चों के पीछे होगा मौनसून के कहर के बाद अब हिमाचल में सूरत सितम धाने लगा है हालिया है कि दोप खिलने से पढ़ रही उमस भरी गर्मी ने लोगों का सुकून छीन लिया है इसी बीच मौसम विभाग का ताज़ा पूरवा नुमान और परिशान करने वाला है विभाग की माने तो प्रदेश के मैदानी इलाकों में 15 सितमबर तक गर्मी से रहत मिलने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं गुरुवार को प्रदेश भर में मौसम साफ रहा और इस से तापमान में तीन डिगरी साश्यस तक का उच्छा लाया है उना, बिलासपुर, कांगडा, हमीरपुर, नाहन और बीबियन में उमस भरी गर्मी ने लोगों को जीना मुहाल कर दिया है विभाग के निदेशक डॉक्टर मनमोहल सिंग ने बताया कि अगले हक्ते मध्यम और उन्चाई वाले क्षेत्रों में एक दो जगा ही बारिश के आसार है जबकि बाकी जगा मौसम साफ रहेगा प्रदेश के अग्रणी मीडिया ग्रूप दिव्वे हिमाचल के लोकप्री एवेंट डांस हिमाचल डांस का मंच गुरुवार को पॉंटा साहिब के विश्व कर्मा मंदिर के ओडिटोरियम में सजा इस दोरान ओडिशन के लिए बेसवरी से इंतजार कर रहे डांसर्ज ने जम कर धमाल मचाया कारे क्रम में रोटरी क्लब पॉंटा के पूर्वा अध्यक्ष हिमाचु भाटिया ने बतोर मुख्यतिती शिरकत की वहीं जगनात सेवा ट्रस्ट के प्रधान हरविंदर कुमार ने विशेश अतिती के रूप में मौजूद रहे कर प्रतिभागियों की पीठ थप थपाई इस मौके पर ओडिशन देने पहुंचे प्रतिभागियों ने हिंदी, पंजाबी और पहाडी गीतों पर प्रस्तुतियों से जम कर वहवाही लूटी ओडिशन के दोरान निरनायक मंडल ने फनकारों के टैलेंट की जम कर तारीफ की और छोटे-छोटे बच्चों का गजब का डांस देखकर उन्हें एहम टिप्स भी दिये और अब खेल समाचार 15 सितंबर को होने वाले अंतरराष्ट्रिय टी-20 क्रिकेट मैच के लिए टीम इंडिया शुकरवार को धरमशाला पहुंचेगी भारतिय टीम बिशेश चार्टर बिमान से तीन बच कर पचास मिनिट पर गगल एरपोर्ट पर लैंड करेगी यहाँ एचपीसीय पारमपरिक तरीके से खिलाडियों का स्वागत करेगी कैप्टन विराट कोहली की अगवाई में टीम धरमशाला स्थित होटल दी पैविलेन में ठेरेगी पहली बार भारती टीम महेंदर सिंग धोनी की गैर मौजूदगी में धरमशाला में पहुंचेगी शनिवार को दोपहर 2-5 वजे तक बिराट ब्रिगेड मैदान पर अभ्यास करेगी वहीं महमान दक्षिन अफरीका की टीम इन दिनों नेट पर जमकर पसीना बहा रही है गुरुवार को अभ्यास के बाद अफरीकी खिलाडियों ने मैकलोड गंज में जमकर खरीदारी कर लजीज वियंजनों का जमकर लुटफ उठाया और अब चलते चलते गुमारवी में अपने ही गाओं की युवक ने लूटी महिला की आबरू चुराह में बच्ची को बनाया शिकार असिस्टन ड्रग कंट्रोलर निशान सरीन पांच दिन के पुलिस रिमान पर पूछताच में जुटी सोलन पुलिस मागि मोबाईल छीनने से गुसाई 12 साल की बेटी ने लगा लिया फंदा भरंपुर में मातम और मनाली में आंधर प्रदेश के दो सैलानियों से पकड़ा गांजा होटल कारोबारी से डील से पहले खाकी ने दबोचे शातिर हिमाचली तड़का में आईए देखते हैं सतीश ठाकुर की आवाज में ये कांगरी लोग गीत मेरेन सिंग निका दिया मैं पंजाब बन जटी मेरेन सिंग निका दिया मैं पंजाब बन जटी फरंग उद्दा कारा दिया मैं गोरी चिटी फरंग उद्दा कारा दिया मैं गोरी चिटी मेरेन सिंग लोका दिया मैं पंजाब बन जटी भपी री तुम में रहनता, चामंग दाखर्टी-खर्टी वनित दाश राभी मितरो कलि में रहन दी सुत्य नेरी जींग निका दिया, में बढ़ी जत्य मेरेल सिंगली गादिया, मैं संचा बढ़ी जटी वो रंग उद्धा काला दिया, मैं गोली हाँ चटी वो रंग उद्धा काला दिया, मैं हाँ गोली चटी मेरेल सिंगल लौकादिया, मैं पढ़्या पढ़ी जटी ओ गढ़ियां दा मालक हाँ, निकणियां हो आ गफी ओ ठाग सारी दुनिया दा, मैं पंजाबर लुटी नैर सिंग निका दिया पढ़ते रहे दिवेह माचल और देखते रहे दिवेह माचल वेब टिवी